ITI में अभी सतासी सौ चौंतीस पद खाली है, जिसमें जल्दी भर्ती आने का नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। तो जो भी ITI के छात्र हैं, आप सभी लोग इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए, आपका ही फायदा होने वाला है। किन किन पदों पर यहाँ पर भर्ती आने वाली है, आप पहले से यदि आप जान लेते हैं तो आपको नोटिफिकेशन पढ़ने में और समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये नोटिफिकेशन आज का जारी किया गया, जो मुझे व्हाट्सएप में अभी देखने को मिला है। यदि आप व्हाट्सएप चलाते होंगे तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा, जो भी नोटिफिकेशन आती है व्हाट्सएप में सेंड कर दिया जाता है और वहाँ से आप पढ़ भी सकते हैं। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं ITI में सत्तासी सौ चौंतीस पद खाली है और जल्द आपकी होगी भर्ती। यदि बात करें किन किन यहाँ पर पदों पर भर्ती होने वाली है, तो यहाँ पर आप सबसे पहले ये पेपर आप पढ़ लीजिए। ये आपका अमर उजाला ब्यूरो की तरफ से जारी किया गया, जिसमें यहाँ पर यदि पद की बात करें तो यहाँ पर आप पद देख सकते हैं, इसके यहाँ पर कितने स्वीकृत पद है और कितने भरे हुए पद है और कितने रिक्त पद है, सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहला यहाँ पर पद की बात करें तो उपनिदेशक प्रधानाचार्य श्रेणी वन के अंतर्गत टोटल यहाँ पर जो खाली पद है छः खाली पद है। सहायक निर्देशक प्रधानाचार्य श्रेणी टू के अंतर्गत टोटल एक सौ उनतालीस सीट खाली है और यहाँ पर तकनीकी के लिए दो सौ उनतालीस, सॉरी, दो सौ निन्यानवे सीट खाली है और अनुदेशक के यहाँ पर सीट पर सैंतालीस सौ उनतालीस सीट यहाँ पर खाली है। इसके बाद यहाँ पर ज्येष्ठ भंडारी के यहाँ पर सीट की बात करें तो उनतालीस है और भंडारी का यहाँ पर उन्नासी है। और इसके बाद यहाँ पर सहायक भंडारी पर आपको एक सौ दो सीट खाली देखने को मिल जाती है और प्रशासनिक अधिकारी के यहाँ पर पद पर आपको दो सीट खाली देखने को मिल जाती है। प्रधान सहायक के यहाँ पर आपको बयालीस सीट खाली देखने को मिल जाती है और इसके बाद प्रधान सहायक, वरिष्ठ सहायक, कनिष्ठ सहायक और कार्यशाला भंडार परिवार और यहाँ पर वाहन चालक और चतुर्थ श्रेणी। टोटल यहाँ पर बात करें तो आप यहाँ पर तीनों को काउंट करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कितने यहाँ पर सीट खाली है। अब ये बात करते हैं कि इसका नोटिफिकेशन कब जारी किया जाएगा, तो इसमें अभी कोई भी ऑफिशियली यहाँ पर जारी नहीं किया गया, न ही यहाँ पर जानकारी है कि आपका कब हुआ। बस एक नोटिफिकेशन के तौर पर यहाँ पर पेपर में जारी कर दिया गया कि जल्दी आपका जारी होगा। ज़्यादा आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। इसमें साफ तौर पर लिखा गया कि प्रदेश के राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ITI में अनुदेशक व कार्य निदेशक समेत सभी संवर्गों में लगभग तिरसठ प्रतिशत खाली पद है। इसका असर प्रशिक्षण व विभाग के अन्य क्रियाकलापों पर भी पड़ रहा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पर अब व्यावसायिक शिक्षा विभाग ने खाली पदों की ब्यौरा के साथ भर्ती प्रस्ताव तैयार किए कर लिया है और मुख्यमंत्री से अनुमोदन मिलते ही वो ये आपका उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग के अंतर्गत ये जो फॉर्म है आपका जल्दी इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और ये फॉर्म भरना भी स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं, जो कि अभी आज का ही नोटिफिकेशन है। और जब भी ये भर्ती प्रक्रिया का नोटिफिकेशन आता है ऑफिशियली इसकी वेबसाइट पे, यदि आप उसका जानकारी चाहते हैं तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको जरूर दबा लीजिएगा और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा। जब भी जानकारी आती है सबसे पहले आपको जानकारी मिल पाएगी।